बरखा कर रही है आध्या को टॉर्चर, Anuj और anupama ने पकड़ा रंगे हाथों बरखा को। सुपरहिट टीवी सीरियल anupama का आने वाला एपिसोड होने वाला है धमाकेदार। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि अब कहानी में बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्विस्ट आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर Anuj जो है वो ब्लेम कर रहा है anupama को कि उसकी वजह से उसकी आध्या उसे दूर हो गई और भगवान के पास चली गई। तो वहीं पर वनराज जो है Anuj को मारता है, क्योंकि यहाँ पर जो Anuj है वो वनराज की फैमिली के जो बच्चा है उसमें आध्या को समझ लेता है और उसे गले लगा लेता है और छोड़ता ही नहीं है। जिसके बाद Anuj जो है वो बहुत ज़्यादा टूट चुका है, क्योंकि यहाँ पर वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है कि उसकी आध्या मर गई है। और ये सब कुछ हुआ है anupama की वजह से, क्योंकि यहाँ पर वो anupama से मिलने ही आ रहा था, उसके साथ अपने रिश्ते की शुरुआत कर रहा था, जिसके बाद आध्या जो है हमेशा के लिए उसकी ज़िंदगी से चली जाती है, लेकिन आध्या जिंदा है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यशदीप ने बता दिया है anupama को कि आध्या जिंदा है और कहाँ पर है। लेकिन जब यहाँ पर Anuj जो है anupama को ब्लेम करता है, उसे ठहराता है आध्या के उसे दूर होने का और भगवान के पास जाने का जिम्मेदार, तो anupama बेहोश होने लगती है। तो वहीं पर अब शाह परिवार को भी पता चल गया है कि आध्या मर गई है। लेकिन अब यहाँ पर Anuj को ठीक करने के लिए, पहले की तरह करने के लिए यहाँ पर anupama जो है Anuj को लेकर जाने वाली है आध्या से मिलवाने के लिए। जी हाँ, यहाँ पर अब पता चलने वाला है Anuj को कि बरखा और अंकुश ने उसे झूठ बोला था प्रॉपर्टी हड़पाने के लिए। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि अब यहाँ पर आध्या जो कि हॉस्टल में है वो इतनी नफरत करती है Anuj और anupama से, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि ये दोनों खुश हैं उसे ऐसा छोड़कर, क्योंकि यहाँ पर बरखा ने जो है माइंड वॉश कर दिया है आध्या को और वो टॉर्चर भी करती है आध्या को, जिसकी वजह से आध्या जो है बहुत ज़्यादा नफरत करने लगी है Anuj और anupama दोनों से ही। लेकिन अब यहाँ पर anupama जो है जब लेकर जाएगी Anuj और Anuj को अपने साथ, तो यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा खुश होने वाला है Anuj देखकर आध्या को। लेकिन अब यहाँ पर anupama नहीं छोड़ने वाली है बरखा और अंकुश को। जी हाँ, यहाँ पर उन्हें सबक सिखाने वाली है और पता चलने वाला है आध्या को कि उसके पॉप्स की हालत कैसी है, उनकी क्या कंडीशन हो गई है उसके बिना। अब देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि क्या आध्या यहाँ पर तैयार होगी anupama और Anuj के साथ चलने के लिए, या फिर अभी भी वो नफरत ही करती है anupama से। दोस्तों हमें कमेंट में शेयर करें, क्या आप चाहते हैं कि यहाँ पर आध्या जो है अपने पॉप्स को गले लगा ले और Anuj जो है पहले की तरह हो जाए, तो हमें ढेर सारे कमेंट्स भी शेयर करें। या फिर आपको लगता है कि आध्या जो है नहीं बदली और वो यहाँ पर anupama और Anuj को एक नहीं होने देगी, तो हमें कमेंट्स करें। ऐसी टीवी के लेटेस्ट अपडेट जाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।